अब चार साल का ग्राजवेशन पूरा करके ही स्टूडन्स पीच्टी खर सकेंगे नच का एक्जाम दे सकेंगे इसकी जानकारी युनिवर्सिटी ग्रांड कामिशन यानी युजिसी के अध्याक्ष एम जग्दिश कुमार ने दी आपको नया नियम भी बता दूँ नया नियम के मताबिक अब जूनियर रिसोर्च फेलोशिप यानी की जे आरेफ चुसे हम कहते हैं इसके साथ या इसके बिना पिएजडी करने के लिए उम्मीदवारों को अपने चार साल के ग्राजवेशन में कम से कम 75% पिछटर प्रतिशवत नंबर लाने होंगे अभी तक नेट के लिए उम्मीदवारों को गम से गम 55% मार्क्स के साथ मास्टर्स डिगरी की जरुरत होती थी अब स्टूडन्स ग्राजवेशन में भी 75% मार्क्स स्कोर करके नेट और पिएजडी कर सकेंगे जिन कांडिडेट्स ने तीन साल का ग्राजवेशन किया है या ग्राजवेशन में 75% से कम मार्क्स हैं वो पहले की ही तरह 55% स्कोर के साथ मास्टर्स करके नेट पिएजडी कर सकेंगे लेकिन इसी के साथ हमारे मन में उठते हैं धेर सारे सवाल अखिर graduation के बाद PhD करने की अनुमती दी क्यों जा रही है पहले का नियम तो यही कहता था पहले graduation फिर post-graduation क्या बच्चा चार साल की graduation में PhD करने योग बन सकता है UGC का ये फैसला क्या फायदे मन साविथ होगा या नुकसान दे होगा बच्चों के भविश्षके लिए में ABP Life Podcast पर मैं मांसी हूँ आपके साथ हमारे साथ में जुड़ने जा रहे हैं Professor S.K. Sinha, Dean Academic Affairs in Chaudhuri Ranbir Singh University, Jind Welcome to ABP Life Podcast, Sir सब्सक्राइब पहला सवाल जो मैं आप से करना चाहूंगी वो यही अगर आप यह बताए कि पहले ग्राजवेशन फिर पोस्ट ग्राजवेशन इसके बाद प्रवेश मिलता था अभी तक तो यही चलता आ रहा था नियन ऐसा क्यों था? क्या बच्चा चार साल की ग्राजवेशन में प्राजवेशन करने योग गिबन सकता है? मादम इसमें मुझे यह कहना है ग्राजवेशन जो हम बता रहे हैं वैसे तो है ग्राजवेशन लेकिन यह फोर इयर ग्राजवेशन है फोर इयर ग्राजवेशन का मतलब है कि जंडरली ग्राजवेशन थी यर्स में होता है एक साल एक्स्ट्रा बच्चा पढ़ेगा और पढ़ने के बाद अगर हम वैसे देखें तो एक तरह से वो PG का एक साल का कोर्स वो कट चुका है उसके बाद जब वो PhD में इंडॉल्ड होगा यह पहले भी National Education Policy में कहा गया था यह प्रोवीजन था इसमें इसका मतलब है कि जो PhD दो साल का जन्दली होता था उसमें सिक्स मंद का हम कोर्स वर्क कराते थे तो कोई मिला के तो कोर्स वर्क का जो समय है जो लगभग एक साल कोर्स वर्क में निकल जाता था और पीजडी का मीनिमम रिक्वार्मेंट टाइम होता था दो साल तो मुझे जगता है कि अगर चार स बच्चों का समय का नुकसान नहीं होगा, बच्चा टाइम रहते ही अपनी प्रहाई पुरा कर सकता है। दूसरी बात है, कि पहले भी कहा गया था, कि तीन साल में अगर बच्चे को 75% मार्ट होगा, तभी वो चौते साल में एडमिट हो सकता है, जिसमें 5% का जो छूट दिया गया है, वो SC, ST, OVC, Non-Crimalier का, दिब्यांग, आर्थिक ग्रूप से कमजोर बार्ग, अन्यस रहनी के म वर्थ और गर्थ है, तो एक नई सुरुवात है, और नई सुरुवात को हम सकारात्मक दिश्रिकून से देख सकते हैं, तो पिस्चे कहीं न कहीं, तो रिशर्च है, वो अपडेट होगा. पिएचिटी के बाद, अक्सर चात्र जो है, वो अकाडेमिक्स को अपना प्रोफेशन बनाते हैं, टीचिंग लाइन में जाते हैं, तो इस तरह से हम पहले जादा पढ़ने के लिए और वक्त दे रहे थे, अभी एक साल कम हो जाएगा, इस एक साल में क्या बदलाव होते है क्या नहीं, यह आप ते बहतर को यह नहीं बता सकता, क्योंकि आप उसी इंडास्ट्री से हैं, क्या इस तरह एजुकेशन की क्वालिटी पर सवाल आएंगे? नहीं, मैम ऐसा देखें कि इस पर एजुकेशन की पॉलिशी पर जो संबाद है ना वो तो नहीं आना चाहिए, चुकि मैंने पहले ही कहा था कि जो लीरी की बात हम ग्राजुएशन की बात करते हैं, वो यह ग्राजुएशन पहले तीन साल का था, अब यह चार साल का है, तो कहीं नहीं कहीं, एक साल तो हम ज्यादा ही बच्चे को ग्राजुएशन में ही परहा दिये हैं, और जो नाशनल एजुकेशन पॉलिशी का फ्रेमवर्क करता है, जो फोर्थ एर में बच्चों को रिशर्च ओरियन्टेट, ओनर्स ओरियन्टेट कोर्स कराना है, तो अगर व बच्चों को भी मिलेगा, रिसर्च भी इंप्रूब होगा, और जहां तक रहा स्वाल असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का उस पर मेरा कुलिशमेंट नहीं है, चुकि वह गवर्मेंट की पॉलिशी है कि कितना इनके पास वेटेंसी है और नहीं है, चुकि अब भी नहीं है अब भी टाइप एजडी तो बैठे हुए घर में नौकरी नहीं मिलता, वो एक डिफरेंट मुद्धा है, लेकिन यह उनकी केरियर के लिए अच्छी चीज है, दूसरी बात यह है कि यूजी सी ने कहा है कि वो किसी भी रिसर्च एडिया में रिसर्च कर सकते हैं, तो वो ज ग्राजविशन के बाद डिरेक्ट पी एजडी, डिरेक्ट नेट का एक्जाम देना, बीच में मास्टर्स दिग्री, तो फिर भी करना चाहेगा नहीं, तब क्या होगा? यहीं, चार साल का करने के बाद अगर वो 75 परसंट से कम स्कूर लाता है तब तो वो एक साल का पोस्ट गाजुशन करे नहीं करे जा पिर उसके बाद वो नेट क्वालिफाई कर सकता है, तो नेट क्वालिफाई का देगा पिर प्रेटी में इंडॉल्ड होगा आप से आपका मत पूछना चाहूंगी, UGC ने तो अपना फैसला दे ही दिया पीएच्ट करने की अनुमती ग्राजवेशन के बाद चार साल जिनका ग्राजवेशन का रहता है, ग्राजवेशन ऑफ कोर्स, आप से जानना चाहूंगी, आपकी क्या परस्नल उपीनियन है, ब यज भारत के अटमिक सेनारियो में हम अइसा अपजर्व करते हैं, की इनवर्सिटी में ही प्लिएन होता है, जिंडलीू को पॉलेज में तो होता है और जो दो तरह की नवर्सिटी, तीन तरह की नवर्सिटी हमारे स्टेंग कांट्रि में देखा जाता है, एक शंडली उन का स्टेट इनवर्सिटी है और एक डिम्ड इनवर्सिटी है जो जिन्दली चीज है इस तीनों में जो टीचर की सौटेज है और स्टुडेंट की जो लंबी कतार होगा तो पता नहीं वो बच्चे चाहके भी पीज़ी में इंडॉल हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे एक ब प्यज़ के पीज़ी को तो पीज़ी कोलेज में इनका स्वार सेंटर नहीं है क्योंकि कॉलेज में रजै बनाना पर आगए अगर युजी सी इस तरह चाहर चाहर एक मेंदेसन भी जिस कॉलेज जो कॉलेज है जहां पर फोट एयर ग्राडुलेशन चला है वह भी डिछ और तब तो कहीं ने कहीं इनका जो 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 पॉलिशी है जो जिस सोच पर यह काम करना चा रहे हैं वो शफल होगा अन्य था तो जिसा अभी के हाला थे वह अच्छा भी हो सकता है और खराब भी हो सकता है आखिर में ही आप सो जानना चाहूंगी चुकि आपने अच्छे और खराब की बात करी अब इस पैसले से योजी सी के क्या अच्छा होगा जिसको आपने थोड़ा बहुत अभी बीच में बताया भी था कि स्टूडेंस के लिए किस तरह से अच्छा है वहीं खराब की अगर हम कि अब नेट का तीन के जोगा एक नेट होगा जिसमें जिसमें असिस्तें प्रोफेशर की लिजिबिटी है और तीसरा नेट के लिए उसने कहा जो उसके थूरू वह प्युए में रॉलोगा जो इन्वर्सिटी अपने लेवल पर टेस्ट आरंज करती है वो ना होके नेट क तो जितने इलबत्ये नेट क्लियर करेंगे और नेट क्लियर करने के बाद अगर उनको सुपरवाइजर नहीं मिल पाएगा तो कहीं न कहीं जो मेरा अनुभव कहता है तो प्राइवेट इंवर्सिटी में तो बस नॉमिनल इंवल्मेंट जादा होता है शीच स्टक्टर जाद और तो इससे वो काम हो सके इसके अलाव इस टॉपिक से रिलेटी अगर आप को और इन फॉर मेशन देना चाहते हैं जो हमने सवालों में कि वह आप बिल्कुल बदा सकते हैं सब नहीं इसमें एक विए कहाना चाहता हूं के पीएश्डी के बाद जिनदली इलबक्चे अका पर्सेंट लोग होते हैं जो एक डाटरेट की दिगर लेना चाहते हैं ये कंपरसंटेज है बड़ जो नए यूत है वो तो इसलिए करते हैं कि हम पीएश्डी हो जाएंगे तो हमारा सेलेक्शन कहीं होगा तो सेलेक्शन की जो रिक्वार्मेंट होगा उसमें उदीसी इस तर सब्सक्राइब और रेस्ट क्वालिटी को जैसे अबिलिटी इनहांसमेंट इसके लिए जुके संट्रल इनवर्सिटी का है वो 65 है आज जितने भी बच्चे दिली भी सुध्याले में लगे हैं वो कम से कम तीस साल नोपरी करेंगे तो इसका मतलब तीस साल तो बेकेंसी नहीं करेंगा जब तक कि वर्कलोड नहीं बढ़ता है ओके इस बात को भी ध्यान देना है यह एकर हमारे डिपार्टमेंट में साथ पोस्ट है और सातों पोस्ट भड़ा हुआ है और उसकी रिटार्मेंट एड तक 20 साल तक डिटार कोई नहीं होगा तो 20 साल तक तो नहीं होगी एक नहीं दे रखा है कि प्रोफेसर कितना सुपरवाइज करेगा आसोसेट कितना सुपरवाइज करेगा तो वह भी एक लाइन खीका हुआ है तो हम उससे जादे करी नहीं सकते हैं तो इन सब कीजों पर भी युजिसी को ध्यान देने की बात है और जहां तक रिसर्च की ब लेकिन आप अगर इसकी क्वालिटी की बात करेंगे तो बहुत बहुत बहुतर क्वालिटी तो रिसर्च का है में तो कि युजिसी ने इसके पहले एक रेगुलेशन दिया था जिसमें कहा था कि पीएजडी करते समयं बच्चे को दो पेपर उजिसी केर लिस्ट इसको पस करना है फिर उन्होंने उसको चेंज करके कह दिया कि जरूरी नहीं है तो जब आप जरूरी ही नहीं है तो हरेक इनवर्सिटी दिली इनवर्सिटी नहीं हो सकता और हरेक इनवर्सिटी कोई अच्छा डिपोटेड इनवर्सिटी नहीं हो सकता हरेक तरह की इनवर्सिटी हमा कि चो फैसले हैं यह क्यों लिए जा रहे हैं क्यों ऐसा किया जा रहा है कि हमारा education system इस तरह बनता जा रहा है in my kind meals family क्याests सफला तो अच्छे समी लिया जाता है लेकिन दरना अच्छा कर पाएगा कितना नहीं कर पाएगा उसके लिए हमको री मोट में जो कभी कोई बेक्ती गाओं की लाइट को नहीं देखा हो और सहर की लाइट को देखके अगर कोई प्लैनिंग करता है तो उसको हम बोलते हैं वो फेल्योर प्लैनिंग है चुकि हम बच्पन से इस बात को जानते हैं इस 60% पॉपलेशन गाओं में बिंजबात करता है तो प्लैनिट और सेंट्रलिस में बटा हुआ है एक इनवर्शिटी में टीचर 58 में रिटार होता है करी 60 में होता है करी 65 में होता है इसको बैलेंस यूजीची को करना चाहिए इनवर्शिटी टीचर हार एजुगेशन का टीचर का एक तरकी पॉलिशी हो तब ही यह स्टेबला तीन और चार परचाप नियम बना रखे है इस पर उजीची को ध्यान देना चाहिए था इस पर बात भी करना चाहिए था कहीं ने कहीं एस्टाबलिटी होगा लंबे समय तक शीनियर टीचर की कमी होते जा रही है तो कि रिटार्मेंट होता जा रहा है रिकुर्टमेंट उस यह था कि पीनियर परफेसर नहीं हों लिए जाए पर बता दू इसमें यूजीची ने भी हाली में सुपरवाइजर का सुपरवाइज करने का वर्कलोड कि रिखम किया है तो जब हम भचे पर ध्यानी नहीं देंगे वर्कलोड नहीं मानेंगे तो एक्स्टा वर्कलोड या वन आबर का वर्कलोड में कमी होता था कि आप बच्चों को सुपरवाइज कर रहे हैं तो उसकी भी टाइम आप नहीं दे रहे हैं तो केबल ये नियम बनाने से वालिधी बरहेगा ऐसा मेरा मान में नहीं है एक्जाक्ली साथ थांक यू सो मच हमारे साथ जोड़ने के झास्त